गुड इवनिंग बच्चों। Maya Regar, Mamta Prajapat, Hemlata, Pooja, Satish, Pawan, Piyush, Rani Khoiwal, Radheshyam, Aarti, Sumant, Neetu, Lekhraj, okay it is Mamta Regar, Krishna Kunwar, Pooja Solanki, Mohit Prajapat, Shreya Tolambiya, Kirti Rathod, Bhavi Sahu, Sachin Soni, Anita Jaiswal. Welcome बच्चों, welcome all of you. Happy Makar Sankranti. Makar Sankranti की शुभकामनाएं आपको बहुत सारी। निधि पंड्या, अनीता जायसवाल, अक्षय, आयुष, कुशाग्र, विशाखा, निखिल, दिशा, गीतांजलि, गुड इवनिंग बेटा। प्रत्युष सिंह राठौड़, सागर, अल्फीना, निशांक, रितेश कुमार, अक्षत जैन, हिमाद्री, वैभव विश्नोई, पार्थ उदिच्य, जयेश पंडोर। हम्म, वेलकम बच्चों ऑल ऑफ यू. चलिए हम शुरुआत करते हैं। कल मैंने आपको पढ़ाया कि हमारी जो एंटीरियर पिट्यूटरी है उनसे कौन-कौन से हार्मोन्स बनते हैं। अगर आपको याद हो, लिस्ट आपको याद हो जानी चाहिए अब तक। एंटीरियर पिट्यूटरी से हमारे जो हार्मोन्स बनते हैं उनमें सबसे पहले ग्रोथ हार्मोन, प्रोलैक्टिन है, मेलेनोसाइट स्टिमुलेटिंग हार्मोन एमएसएच है। उसके बाद हमारे चार दूसरे हार्मोन्स और हैं, उसमें आ, एक एसीटीएच हो जाएगा, टीएसएच होगा, जीएनआरएच हो जाएंगे, बेसिकली जीएन होंगे, गोनेडोट्रोपिन्स जो एलएच और एफएसएच होते हैं। तो लिस्ट मैंने कल आपको बता दी थी, ओके। और ये नाम तो अब आपको याद करने ही है बच्चों, सारे के सारे हार्मोन्स। सबसे पहला हार्मोन हमने कल स्टार्ट भी कर दिया। कल मैंने आपको ग्रोथ हार्मोन के बारे में पढ़ाया। इसे हम ग्रोथ हार्मोन कहते हैं या सोमेटोट्रोपिक हार्मोन भी कहते हैं। इसके फंक्शंस मैंने आपको बताए कि जो ग्रोथ हार्मोन है बेसिकली आपके दो काम करता है। एक तो आपकी बॉडी की ग्रोथ को रेगुलेट करता है, फिजिकल ग्रोथ को पर्टिकुलरली। मैंने आपको समझाया कि मेंटल डेवलपमेंट और रिप्रोडक्टिव डेवलपमेंट में ग्रोथ हार्मोन का सिग्निफिकेंट रोल नहीं होता है। एट द सेम टाइम जो हमारा ग्रोथ हार्मोन है वो मेटाबॉलिज्म को भी कंट्रोल करता है। तो मैंने दोनों आपको समझा दिया कि ग्रोथ में किस तरह से ये bones, cartilage, muscles, connective tissue, tendons, ligaments, liver, kidney, सभी ऑर्गन्स की ग्रोथ को प्रमोट करता है बच्चों, ओके। और जैसे कि मैंने आपको समझाया कि जो हमारी बोन्स होती है वहाँ पर ये एपिफाइशियल प्लेट होती है और इसी जगह पर हमारा ग्रोथ हार्मोन एक्ट करता है और उससे वहाँ पर जो ऑस्टियोब्लास्ट सेल्स है वो डिवाइड होती है और हमारी बोन की लंबाई बढ़ती है, और बोन की लंबाई बढ़ेगी तो हमारी भी लंबाई बढ़ेगी। और जैसा कि मैंने आपको ये भी बताया कि प्यूबर्टी के बाद एडोलिसेंस, जैसे जैसे हम सोलह, सत्रह, अट्ठारह की उम्र के आसपास पहुंचते हैं, एपिफाइशियल प्लेट धीरे धीरे आपकी डिसअपियर हो जाती है और उसके बाद बॉडी में ग्रोथ हार्मोन होते हुए भी हमारी ग्रोथ सीज हो जाती है, उसके बाद हमारी ग्रोथ नहीं हो पाती है। क्वेश्चन आया है हाइपरग्लाइसीमिक का मतलब क्या होता है। हाइपरग्लाइसीमिक का मतलब एक ऐसा हार्मोन जो ब्लड ग्लूकोज लेवल को बढ़ाएगा उन्हें हम हाइपरग्लाइसीमिक हार्मोन कहेंगे। अगर कोई हार्मोन आपके ब्लड ग्लूकोज लेवल को कम करेगा तो हम उसे हाइपोग्लाइसीमिक हार्मोन कहेंगे। ठीक है बच्चों, तो ये सारा मैंने कल आपको पढ़ाया।
मेटाबॉलिज्म में मैंने आपको समझाया है कि प्रोटीन की सिंथेसिस को प्रमोट करता है। देखो ये यहाँ लिखा हुआ है, प्रोटीन सिंथेसिस को प्रमोट करता है। कार्बोहाइड्रेट मेटाबॉलिज्म में मैंने आपको बताया कि ये ग्लाइकोजन के ब्रेकडाउन को प्रमोट करता है। ग्लाइकोजन का जो ब्रेकडाउन होता है उसको हम ग्लाइकोजिनोलाइसिस कहते हैं और इस तरह से ये हमारे ब्लड में ग्लूकोज लेवल को बढ़ाता है। ओके, लिपिड में भी मैंने आपको समझाया कि लिपिड का भी ये ब्रेकडाउन कराता है, लाइपोलाइसिस कराता है, जिससे ब्लड में फैटी एसिड्स लेवल बढ़ते हैं ताकि उन फैटी एसिड्स को हमारी बॉडी की जो सेल्स है वो उसे कंज्यूम कर सके। ओके, तो ये सारे मैंने खुद भी लिखे हैं, कल मैंने पढ़ाते समय भी आपको बताया और नोट्स मैंने कल आपके साथ शेयर कर दिए हैं, आज भी कर दूंगा मैं। तो ये मैंने सारे पॉइंट्स यहाँ लिखे हुए भी हैं, आप यहाँ से अपने नोट्स बना सकते हो। एक और हमने देखा था diagram, regulation of secretion of growth hormone. तो जो ग्रोथ हार्मोन इनहिबिटरी हार्मोन है, कोई इसका नाम बताएगा? ग्रोथ हार्मोन इनहिबिटरी हार्मोन को क्या कहते हैं? सोमेटोस्टेटिन। ये जो सोमेटोस्टेटिन होता है ये आपके ब्लड में, बॉडी में ग्रोथ हार्मोन के लेवल को कम करेगा। देखो माइनस बताया मैंने। ग्रोथ हार्मोन रिलीजिंग हार्मोन कोई बताएगा? ग्रोथ हार्मोन रिलीजिंग हार्मोन को क्या कहते हैं? सोमेटोकाइनिन कहते हैं। वेरी गुड, शाबाश बेटा। तो इसको हम सोमेटोकाइनिन कहते हैं। सोमेटोकाइनिन जो है ग्रोथ हार्मोन रिलीजिंग हार्मोन, ये हमारे ग्रोथ हार्मोन के लेवल को बढ़ाएगा। ब्लड में अगर आपके ग्लूकोज का लेवल कम हो जाता है, हाइपोग्लाइसीमिया हो जाता है, तो ऐसे में ग्रोथ हार्मोन का सिक्रीशन शुरू हो जाएगा। देखिए आप प्लस साइन लगाया है, अगर आप एक्सरसाइज करेंगे तब भी अच्छे से ग्रोथ हार्मोन बनेगा, जिससे आपकी ग्रोथ भी होगी। आप प्रॉपर स्लीप लेंगे तो स्लीप से भी आपके ग्रोथ हार्मोन का प्रोडक्शन बढ़ता है। ओके, तो अब आज हम बात करते हैं बच्चों, जब भी हम कोई हार्मोन पढ़ेंगे तो डेफिनेटली उस हार्मोन से रिलेटेड जो डिसऑर्डर्स हैं उनको भी हमें डिस्कस करना पड़ेगा। तो let's begin with the disorders related to growth hormone. Growth hormone से रिलेटेड कौन-कौन से डिसऑर्डर्स होते हैं? ज्योति कंवर, नेहा बरेसा, पायल खेर, कृष्णा मेनारिया, ममता सोनल, दीप्ति जायसवाल, रानी खोईवाल, राकेश धाकड़। लेट आए हो तुम, कोई बात नहीं, चलो आ गए हो, अच्छी बात है। इतनी देर से मैं पिछली क्लास का रिवीजन ही दे रहा था, अब आगे पढ़ा रहा हूँ। ध्यान से सीखना है बच्चों और समझना है, मन लगा के पढ़ो, कंसंट्रेट करके पढ़ो, ताकि जैसे जैसे मैं पढ़ाऊँ वैसे ही चीज़ें आपको साथ साथ याद हो जाए। तो हम कोई भी हार्मोन पढ़ेंगे ना बेटा, तो जब उस हार्मोन के डिसऑर्डर्स करे पढ़ेंगे तो हमारे पास दो कंडीशन सामने आएगी। अगर उस हार्मोन का हाइपर सिक्रीशन हो तो क्या होगा, और अगर उस हार्मोन का हाइपोसिक्रीशन हो तो क्या होगा। एनीवे, आगे बढ़ने से पहले रितेश कुमावत का एक क्वेश्चन आया है, डायबिटोजेनिक हार्मोन क्या होता है। तो पहले मैं एक बार इस क्वेश्चन का जवाब दे देता हूँ। मेरे नोट्स में भी मैंने लिखा हुआ होगा कि जो ग्रोथ हार्मोन है वो डायबिटोजेनिक हार्मोन है। तो जिन्होंने नोट्स पढ़े हैं तो इसका मतलब आ, अच्छा क्वेश्चन है, मैं समझा देता हूँ। देखो बच्चों, अभी मैंने आपको समझाया है कि जो हमारा ग्रोथ हार्मोन होता है वो हाइपरग्लाइसीमिक हार्मोन होता है। हाइपरग्लाइसीमिक का क्या मतलब हुआ है कि जो ग्रोथ हार्मोन है ये आपके ब्लड के अंदर ग्लूकोज लेवल को बढ़ाएगा।
आया समझ में? ग्लूकोज लेवल को बढ़ाएगा। ऐसा कोई भी हार्मोन जो ब्लड ग्लूकोज लेवल को बढ़ाता है उसे हम हाइपरग्लाइसीमिक हार्मोन कहते हैं और ऐसे हार्मोन को हम डायबिटोजेनिक हार्मोन भी कहते हैं, क्योंकि ये जब आपका ब्लड ग्लूकोज लेवल लगातार बढ़ा रहेगा तो फ्यूचर में इट्स पॉसिबल कि किसी और वजह से अगर डायबिटीज़ हो रही है तो ये भी अपना कंट्रीब्यूशन देंगे। आई बात समझ में? कि मान लीजिए किसी को इंसुलिन की कमी हो रही है और उसका ब्लड ग्लूकोज लेवल बढ़ रहा है और साथ साथ ग्रोथ हार्मोन की वजह से भी उसका ब्लड ग्लूकोज लेवल बढ़ रहा है, तो ऐसे में उसके डायबिटीज़ में ये कंट्रीब्यूट कर रहे हैं। हम ये तो नहीं कहेंगे कि ग्रोथ हार्मोन की वजह से डायबिटीज़ होगी, ऐसा कभी भी नहीं कहेंगे हम, लेकिन हम ये जरूर कह सकते हैं क्योंकि ग्रोथ हार्मोन भी ब्लड ग्लूकोज लेवल को बढ़ाता है तो हम ग्रोथ हार्मोन को डायबिटोजेनिक हार्मोन की कैटेगरी में ला देते हैं। भाई ऐसे सारे हार्मोन्स आगे और आएंगे। आ, देखो एक आपका मेन ग्रोथ हार्मोन हो जाएगा, एक थायरोक्सिन हार्मोन हो जाएगा और एक आगे जाके मैं कॉर्टिसोल पढ़ूंगा। ये हार्मोन ब्लड में ग्लूकोज लेवल को बढ़ाते हैं। कॉर्टिसोल के अलावा एक ग्लूकागोन और आएगा। तो टोटल हमारे पास चार हार्मोन्स ऐसे होंगे जो ब्लड ग्लूकोज लेवल को बढ़ाते हैं, हाइपरग्लाइसेमिक हार्मोन्स हैं। और जो भी हाइपरग्लाइसेमिक हार्मोन्स होते हैं जो ब्लड ग्लूकोज लेवल को बढ़ाते हैं, हम ये तो नहीं कह रहे हैं कि उन्हीं की वजह से डायबिटीज़ होती है, पर हाँ उनकी वजह से डायबिटीज़ में एक एडिशनल फैक्टर और आ जाता है, उनकी वजह से ब्लड ग्लूकोज लेवल बढ़ने लग जाता है। तो ऐसे हार्मोन्स को फिर हम डायबिटोजेनिक हार्मोन कहते हैं। I hope ये बात आपको समझ में आ गई होगी। तो अब मैं इस पार्ट को यहाँ से हटा देता हूँ, ओके, और वापस हमारे पॉइंट पर आ जाते हैं। चलो बच्चों, मैं अब आपके कमेंट्स को हाइड कर रहा हूँ, बीच में किसी दूसरे क्वेश्चन का आंसर नहीं दूंगा मैं, ओके। चलिए, disorders related to growth hormone. तो मैं आपको ये समझा रहा हूँ कि हम जितने भी हार्मोन पढ़ेंगे उनसे रिलेटेड डिसऑर्डर्स पढ़ेंगे। तो हमारे पास दो कंडीशन रहेगी, एक ग्रोथ हार्मोन या किसी भी हार्मोन के हाइपर सिक्रीशन से क्या होगा, हाइपर का मतलब अगर उसका लेवल बढ़ता है तो, और एक उसके हाइपोसिक्रीशन से क्या होगा, मतलब अगर उस हार्मोन का प्रोडक्शन कम हो रहा है। तो दो चीजें हो रही है, हाइपर सिक्रीशन मतलब एक्सेस प्रोडक्शन, हाइपोसिक्रीशन मतलब लो प्रोडक्शन। तो पहले हम बात करते हैं, let's talk about the hyper secretion of growth hormone. तो मान लीजिए हम बात करें कि हाइपर सिक्रीशन हो रहा है, यानी क्या हो रहा है हाइपर सिक्रीशन का मतलब ग्रोथ हार्मोन का लेवल जो है काफी ज्यादा हो रहा है। तो ऐसी कंडीशन में क्या होगा? पहले तो आपके दिमाग में ये क्वेश्चन आएगा कि ऐसा क्यों होता है, ग्रोथ हार्मोन का लेवल बढ़ क्यों रहा है, क्या पिट्यूटरी ढंग से हार्मोन नहीं बना रही? बच्चों कई बार क्या होता है कि पिट्यूटरी में ट्यूमर्स हो जाते हैं और ट्यूमर्स के कारण फिर ग्रोथ हार्मोन का प्रोडक्शन, ट्यूमर बनने के बाद पिट्यूटरी की साइज बढ़ जाएगी, साइज बढ़ जाएगी तो फिर ग्रोथ हार्मोन का प्रोडक्शन भी इंक्रीज हो जाता है। तो मोस्ट ऑफ the time ट्यूमर्स के कारण ग्रोथ हार्मोन का लेवल बढ़ता है। और हमें यह भी ध्यान रखना है कि जरूरी नहीं है ट्यूमर्स हमेशा कैंसरस ट्यूमर हो, ये नॉन कैंसरस ट्यूमर भी हो सकते हैं और उनसे भी ग्रोथ हार्मोन का लेवल बढ़ सकता है, ठीक है। अब अगला क्वेश्चन हमारे पास यहाँ ये आता है बच्चों कि दो हमारे पास कंडीशन है, हाइपर सिक्रीशन कब हो रहा है, बचपन में हो रहा है यानी कि छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह साल की उम्र में ग्रोथ हार्मोन का प्रोडक्शन बढ़ता है, हाइपर सिक्रीशन होता है तो अलग कंडीशन डेवलप होगी। और अगर एडोलिसेंस लाइक एडल्टहुड में कि 18 साल की उम्र को क्रॉस कर गया, 20 22 25 30 40 साल की उम्र के बाद अगर किसी के ग्रोथ हार्मोन का हाइपर सिक्रीशन होगा तो कंडीशन अलग आएगी। तो हम कंडीशन को दो पार्ट में डिवाइड करेंगे। Hyper secretion of growth hormone, एक हमारे पास कंडीशन रहेगी ड्यूरिंग चाइल्डहुड, कि अगर चाइल्डहुड में ही आपके हाइपर सिक्रीशन हो रहा है, समझ रहे हो ना बच्चों आप मेरी बात को, हाइपर सिक्रीशन ड्यूरिंग चाइल्डहुड और हाइपर सिक्रीशन ड्यूरिंग एडल्टहुड, तो दोनों में जो इफेक्ट आएगा वो अलग-अलग आएगा। एडल्टहुड में अलग बीमारी होगी, चाइल्डहुड में अलग बीमारी होगी। ओके, अगर हाइपर सिक्रीशन होता है ग्रोथ हार्मोन का ड्यूरिंग चाइल्डहुड होता है तो फिर जो डिजीज हमारे डेवलप होगी उस डिजीज को हम कहते हैं बच्चों जाइजेंटिज्म। तो बड़ी ही जाइजेंटिज्म बड़ी कॉमन, आपने इसके बारे में सुना भी होगा, जाइजेंटिज्म हो जाता है। What you mean by gigantism? Body की जो साइज है ना वो बड़ी हो जाएगी, आपकी बोन्स की ग्रोथ ज़्यादा होगी, मसल्स की ग्रोथ ज़्यादा होगी और हाइट जो है वो काफ़ी ज़्यादा हो जाएगी। यानी इस कंडीशन में आपके क्या डेवलप होना होने वाला है बेटा जाइजेंटिज्म के केस में, आपके यहाँ पर जो सिम्टम आएगा वो हो जाएगा excess growth of, excess growth of bones and muscles. Bones और मसल्स की ग्रोथ ज़्यादा होगी, हाइट काफ़ी इंक्रीज हो जाएगी, height will be more than normal. तो हम ये पॉइंट ऐड यहाँ ऐड कर सकते हैं, height would be, would be higher than, than normal, normal से ज़्यादा लंबी हो जाएगी। तभी तो हम इसको क्या कह रहे हैं, जाइजेंटिज्म, है ना, बहुत बड़ा हो जाएगा। हिंदी में पता है क्या बोलते हैं, भीम कायता बोलते हैं उसको। भीम मतलब बहुत बड़ा शरीर, काया, काया मतलब बॉडी, भीम कायता उसको हिंदी में बोलते हैं। तो जाइजेंटिज्म हो जाएगा, hyper secretion of growth hormone during childhood. Is that clear बेटा, समझ में आया? तो एक बार फिर से नजर डालें, ड्यूरिंग चाइल्डहुड अगर ग्रोथ हार्मोन का हाइपर सिक्रीशन हो रहा है तो जाइजेंटिज्म नाम की डिजीज हो जाएगी, जिसमें शरीर काफी बड़ा हो जाएगा, लंबाई काफी ज्यादा हो जाएगी, बोन्स की भी लंबाई बढ़ेगी, ऑब्वियसली बोन्स के साथ साथ मसल्स की भी लंबाई बढ़ेगी, ओवरऑल जो हाइट होगी वो काफी ज्यादा हो जाएगी। दूसरा हमारे पास होता है बेटा ड्यूरिंग एडल्टहुड। अब क्या हुआ, किसी इंसान का बचपन तो नॉर्मल निकल गया, यानी कि वो 18 साल तक क्रॉस कर गया, वो एडल्ट हो गया, 25 साल का कोई बंदा है और 25 साल का होने के बाद उसकी पिट्यूटरी में ट्यूमर होता है।
तो अब ग्रोथ हार्मोन का हाइपर सिक्रीशन होगा। अब बताओ क्या कंडीशन होगी? अब बच्चों उसकी लंबाई तो नहीं बढ़ सकती, अब उसकी बोन्स लंबी नहीं हो सकती, अब उसके मसल्स भी लंबे होंगे नहीं होंगे बेटे। क्यों नहीं होंगे? ऑब्वियसली कि 25 साल की उम्र में जो बोन्स होती है, उन बोन्स की जो हमारी वो मेटाफाइशियल प्लेट, एपिफाइशियल प्लेट थी ना बेटा, वो प्लेट तो है ही नहीं, तो अब लंबाई नहीं बढ़ेगी। तो याद रखना है हमें, अच्छे से इस बात का ध्यान रखना है कि अगर एडल्टहुड में हाइपर सिक्रीशन होगा तो लंबाई नहीं बढ़ेगी। समझ रहे हो? बड़ा इंटरेस्टिंग डिजीज जो है यहाँ पर डेवलप होने वाली है, हाइपर सिक्रीशन ड्यूरिंग एडल्टहुड। तो ऐसे में अब जो डिजीज डेवलप होगी ना बच्चों, उस डिजीज को हम नाम देते हैं एक्रोमिगेली। एक्रोमिगेली ये कंडीशन डेवलप हो जाएगी, हाइपर सिक्रीशन ड्यूरिंग एडल्टहुड। तो कौन सी डिजीज होगी बेटा? एक्रोमिगेली। इसमें क्या होगा मैं बताऊं आपको। देखो लॉन्ग बोन्स की लंबाई तो नहीं बढ़ेगी, ये इन हड्डियों की लंबाई तो नहीं बढ़ेगी, समझा दिया मैंने क्यों नहीं बढ़ेगी लंबाई, क्योंकि एपिफाइशियल प्लेट डिसअपियर हो चुकी है। और अब अगर आपके ट्यूमर हो गया है और ग्रोथ हार्मोन का लेवल बढ़ रहा है, लंबाई तो नहीं बढ़ेगी, लेकिन ये जो चेहरे की हड्डियां हैं, फेशियल बोन्स, और ये पाम और सोल, मतलब ये यहाँ उंगलियों की ये, ये जो मेटाकार्पल्स हैं, फिर ये जो फेलिंजेस हैं, पाँव की जो हड्डियां हैं, ये सारी एनलार्ज होने लगेगी। देखो इस डिजीज का नाम समझो आप, एक्रो। एक्रो क्या होता है पता है आपको? What do you mean by acro? Acro का मतलब होता है टर्मिनल्स, छोर, सिरा, अंतिम सिरा। तो जैसे अब मेरा हाथ का अंतिम सिरा ये है, ये वाली हड्डियां, इस हाथ का अंतिम सिरा ये वाली हड्डियां, पाँव का अंतिम सिरा नीचे आपकी जो टार्सल्स और मेटाटार्सल्स, मतलब अगर आपके छह नंबर का जूता या सात नंबर का जूता बैठता है तो वो हड्डियां बड़ी हो जाने से आपके नौ नंबर, दस नंबर और ग्यारह नंबर का जूता बैठने लगेगा। पहले जो ग्लव्स आपके हाथ में आसानी से आ जाते थे वो ग्लव्स अब नहीं आएंगे। मतलब एक्रो, एक्रो मतलब क्या होता है? टर्मिनल, है ना, कोई एक सिरा, टर्मिनल। और दूसरा इसमें क्या आ रहा है? मिगेली, मेगा, मेगा वर्ड आ रहा है। मेगा का मतलब हो जाता है लार्ज हो जाना। आया समझ में? तो क्या होने वाला बेटा? फेशियल बोन्स, चेहरे की हड्डियां, पाम और सोल की जो हड्डियां होगी ये सारी एनलार्ज हो जाएगी और इस कंडीशन को हम नाम देंगे एक्रोमिगेली। Is that clear बेटा? ये नीचे वाला जबड़ा है, इसकी हड्डियां बड़ी हो जाएगी। ये जाइगो, जाइगेपो, जो आपको जाइगोमेटिक बोन बताई थी मैंने आपको, ये कार्पल, ये सॉरी क्या मैक्सिला वगैरह, ये जो सारी बोन्स है ये सब एनलार्ज होने लगती है और चेहरा बिल्कुल अजीब सा एक अलग ही तरह का चेहरा दिखाई देने लगता है। समझ में आई बात आप लोगों को? गोरिल्ला जैसी अपीयरेंस हो जाती है इसके अंदर, ये सब बड़े बड़े हाथ और इस तरह से हो जाएंगे। तो क्या कहते हैं हम इस डिजीज को बेटा? एक्रोमिगेली कहते हैं। कब होती है? Excess production of growth hormone, hyper secretion of growth hormone during adulthood. तो मैं यहाँ लिख देता हूं बच्चों क्या क्या होने वाला है इसमें। Facial bones, facial bones, bones of, bones of palm and sole Increases in size, increases in size, उनकी साइज बड़ी हो जाएगी। समझ में आया बेटा आप लोगों को? और ओवरऑल अपीयरेंस जो होती है वो कैसी हो जाती है, गोरिल्ला जैसी। अच्छा एक चीज़ और होती है इसमें मैं बताऊं आपको, ये पीछे हमारी जो वर्टिब्रल कॉलम है उसकी हड्डियां भी बड़ी हो जाती है। वर्टिब्रल कॉलम की जो वर्टिब्रे होते हैं ना बेटा वो भी बड़े हो जाते हैं और पीछे की ओर आपके कुबड़ निकल जाती है, हंच बैक जिसको कहते हैं। कईयों को देखा होगा आपने, पीछे की ओर ऐसे हंच बैक निकली रहती है। मैंने पढ़ाया भी था आपको जब मैंने वर्टिब्रल कॉलम बताया था उस समय, एक्सप्लेन भी किया है। अच्छा नहीं भी किया है, जिन बच्चों ने नहीं पढ़ा है बोन्स वाला पार्ट तो it's okay, आपको याद होना चाहिए। इस कंडीशन को कहते हैं हम काइफोसिस। काइफोसिस भी हो जाता है उनको। काइफोसिस का क्या मतलब होता है बेटा? हंच बैक। हंच बैक का क्या मतलब होता है? Due to enlargement of vertebrae. पीछे जो हमारी वर्टिब्रे हैं वो एनलार्ज हो जाती है। Okay, hunch back due to enlargement of, enlargement of vertebrae. पीछे आपके वर्टिब्रल कॉलम की जो वर्टिब्रे है वो भी एनलार्ज हो जाती है। तो इस कंडीशन को हम, इस बीमारी को क्या नाम देते हैं बच्चों? इस बीमारी को नाम देते हैं हम एक्रोमिगेली। आया समझ में? तो <clears throat> शरीर की काफ़ी सारी बोन्स जो होती है वो एनलार्ज, लॉन्ग बोन्स की लंबाई नहीं बढ़ेगी, हाइट नहीं बढ़ेगी, बड़ा हो गया है बंदा, है ना, तो उसकी जो एपिफाइशियल प्लेट है वो डिसअपियर हो गई और अब जाके ग्रोथ हार्मोन का प्रोडक्शन इंक्रीज हो रहा है तो हाइट तो नहीं बढ़ेगी, चेहरे की, पाम की और सोल की जो हड्डियां हैं वो बड़ी हो जाएगी। और अपीयरेंस कैसी हो जाएगी, बार बार बता रहा हूँ, वैसे मैंने नोट्स में ऊपर लिख दिया है कि उसकी जो अपीयरेंस होगी वो ये यहाँ लिखा हुआ है मैंने, देखिए गोरिल्ला लाइक अपीयरेंस हो जाती है उसकी। ठीक है बच्चों, तो ये तो हो गया hyper secretion of growth hormone childhood में और एडल्टहुड में। अब आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं अगर ग्रोथ हार्मोन का हाइपर सिक्रीशन होता है एडल्टहुड में तो हमारे पास कौन सी डिजीज डेवलप हो जाएगी, उसके बारे में बात करते हैं हम। तो यहाँ से शुरुआत करते हैं, हाइपर सिक्रीशन, सॉरी हाइपोसिक्रीशन की बात करेंगे अब। हाइपोसिक्रीशन ऑफ ग्रोथ हार्मोन मतलब लो प्रोडक्शन हो जाएगा, low production of growth hormone, low production of growth hormone. अब इसमें यूं है बेटा, जो लो प्रोडक्शन होगा ग्रोथ हार्मोन का, अगेन वापस दो चीजें कंडीशन का हमारे सामने आती है। अगर चाइल्डहुड में लो प्रोडक्शन होगा तो क्या होगा और एडल्टहुड में लो प्रोडक्शन होगा तो क्या होगा, क्योंकि दोनों कंडीशन में हमारे पास अलग अलग डिजीज डेवलप होगी। तो let's talk about those diseases. सबसे पहले बात करते हैं हम ड्यूरिंग चाइल्डहुड। अगर चाइल्डहुड में लो प्रोडक्शन होता है तो कौन सी डिजीज होने वाली? चाइल्डहुड में लो प्रोडक्शन होता है जो, तो जो डिजीज होगी ना बच्चों, उसको हम नाम देते हैं पिट्यूटरी ड्वार्फिज्म, सिंपल सी, क्योंकि उसकी हाइट बढ़ेगी नहीं, फिर छोटा रह जाएगा, बोना रह जाएगा, ड्वार्फ रह जाएगा। तो क्या क्या कहते हैं इस बीमारी को? इसको हम कहते हैं एटिलियोसिस, या तो हम इसको एटिलियोसिस कहेंगे या हम इसको पिट्यूटरी ड्वार्फिज्म भी कहेंगे, पिट्यूटरी ड्वार्फिज्म भी कहेंगे, या इसी का दूसरा नाम, ये मैं यहाँ कोमा नहीं लगाना चाहिए, इसे हम लोरेन लेवी सिंड्रोम भी कहते हैं, लोरेन लेवी सिंड्रोम भी कहते हैं। होगा क्या इसमें? सिंपल सी बात है, फिजिकल ग्रोथ स्टंटेड रहेगी, हाइट छोटी रह जाएगी, बोना रह जाएगा वो। समझ में आया बेटा आप लोगों को? That is going to happen. ये बड़ी सिंपल सी चीज उसके साथ हो जाएगी कि जो हाइट होगी वो स्टंटेड रहेगी, स्टंटेड हाइट रहेगी, छोटा रह जाएगा वो। समझ में आया बेटा? तो ड्वार्फ हो जाएगा वो, फिजिकल ग्रोथ स्टंटेड रहेगी, फिजिकल ग्रोथ स्टंटेड होगी। स्टंटेड का क्या मतलब? रुकी हुई, मतलब फिजिकल ग्रोथ होगी नहीं उसकी। तो ये ये क्या लिख दिया मैंने यहाँ पे? स्टंटेड लिखना है। हाइट जो होगी वो स्टंटेड होगी। हाँ, वो जो छोटे छोटे रह जाएंगे ना, जो बोने रह जाएंगे, उन बोनों को हम मिजेट्स कहेंगे। वो जो ड्वार्फ छोटे छोटे हो जाएंगे ना, हम बोने कहते हैं बेटा, हम अपनी आम बोलचाल की भाषा में बहुत बार हमको ऐसे दिखने को मिल जाते हैं, तो उनको हम ड्वार्फ कहते हैं या सिंपली साइंटिफिकली हम उनको मिजेट्स कहते हैं। तो ये याद रखना पड़ेगा आपको, मिजेट्स। ऐसे छोटे छोटे वो बोने हो जाएंगे, उनको क्या कहेंगे? उन ड्वार्फ्स को क्या कहेंगे? मिजेट्स कहेंगे। उनका मेंटल डेवलपमेंट कैसा होगा? मेंटल डेवलपमेंट उनका नॉर्मल होगा। वो जो मिजेट्स होंगे वो मेंटल डेवलपमेंट उनका नॉर्मल होगा, ओके। और रिप्रोडक्टिव डेवलपमेंट जो होगा वो भी नॉर्मल होगा। क्या वो शादी कर पाएंगे? बिल्कुल शादी कर पाएंगे, बस ओनली थिंग कि उनको अपनी साइज का कोई ढूंढना पड़ेगा, कोई दूसरा ड्वार्फ ढूंढना पड़ेगा पार्टनर, नहीं तो फिर एक छोटा नहीं एक बड़ा मुश्किल से होती है। अच्छा, कई बार पसंद भी आ जाते हैं तो एक लंबा एक छोटा कर लेता है, वो डिफरेंट स्टोरी हो जाती है, लेकिन अदरवाइज सेम साइज के पार्टनर को ढूंढना पड़ता है, है ना। तो मेंटल डेवलपमेंट उनका नॉर्मल रहेगा, रिप्रोडक्टिव डेवलपमेंट भी हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं आएगी, सेक्सुअली मैच्योर हो जाएंगे, रिप्रोडक्टिव डेवलपमेंट नॉर्मल ही रहेगा। हो सकता है थोड़ा सा डिले जरूर हो जाए, जो प्यूबर्टी वगैरह है वो थोड़ी सी डिले हो जाए, बट अल्टीमेटली उनका रिप्रोडक्टिव डेवलपमेंट भी हो जाएगा। ऐसे जो बोने होते हैं उनको हम क्या कहते हैं बच्चों? ऐसे बोनों को हम मिजेट्स कहते हैं। सर्कस में जो आपके सामने आ जाते हैं छोटे छोटे बोने, वो आपको हंसाने के लिए आ जाते हैं, वो सारे मिजेट्स होते हैं। वो ड्वार्फ जो होते हैं वो इसी तरह के होते हैं, ओके। उनको सबको ग्रोथ हार्मोन की डेफिशिएंसी हो गई है चाइल्डहुड में। अगर जब वो टाइमली डॉक्टर के पास चले जाते और उनको ग्रोथ हार्मोन के इंजेक्शन लगा दिए जाते तो उनकी लंबाई बढ़ जाती, पर वो गए ही नहीं डॉक्टर के पास और ग्रोथ हार्मोन का इंजेक्शन लगाया ही नहीं और वो बोने ही रह गए। अब 18 साल की उम्र हो गई, उनकी एपिफाइशियल प्लेट गायब हो गई, और उसके बाद अगर आप उनको ग्रोथ हार्मोन का इंजेक्शन लगाओगे, अब चाहो कि उनकी लंबाई बढ़ जाए तो उनकी लंबाई नहीं बढ़ेगी, ओके। समझ में आई बेटा बात, क्लियर हो गया आपको? तो क्या कहते हैं इस डिजीज को? इसके दो तीन नाम है, ध्यान रखना है। इसको एटिलियोसिस भी कहते हैं, पिट्यूटरी ड्वार्फिज्म भी कहते हैं, लोरेन लेवी सिंड्रोम भी कहते हैं। अब मान लीजिए किसी बंदे को एडल्टहुड में हाइपोसिक्रीशन हो गया, वो बड़ा हो गया है। तो मैंने आपको बताया कि ग्रोथ हार्मोन पूरी जिंदगी बनता रहता है, वो आपके बॉडी मास को, आपके मसल के मास को, आपके बोन के मास को मेंटेन करता है। और अगर मान लीजिए किसी बंदे को एडल्टहुड में ग्रोथ हार्मोन का हाइपर सिक्रीशन हो जाए तो फिर क्या होगा, उसका मास मेंटेन नहीं रह पाएगा, उसकी बोन का मास, उनके मसल्स का मांस, मास, मांस नहीं बोल रहा हूँ, मास जो होगा वो मेंटेन नहीं रह पाएगा और फिर धीरे धीरे उनका एजिंग का जो प्रोसेस है ना बेटा वो थोड़ा तेज हो जाएगा, तो अर्ली एजिंग होने लगती है उसको, जिसे हम प्रोजेरिया कहते हैं। बुढ़ापा थोड़ा जल्दी आने लगेगा। और इस बीमारी को क्या कहते हैं, इसको हम सिमंड्स डिजीज कहते हैं। तो ड्यूरिंग, ड्यूरिंग एडल्टहुड अगर उनको हाइपोसिक्रीशन होता है तो हमारे पास जो डिजीज डेवलप होगी उसे हम सिमंड्स डिजीज कहेंगे, सिमंड्स डिजीज। और इस सिमंड्स डिजीज में क्या होने वाला है बेटा, इस सिमंड्स डिजीज में जैसा कि मैंने आपको समझाया अर्ली एजिंग हो जाएगी, अर्ली एजिंग इसका एक मेन सिम्टम हो जाएगा। अर्ली एजिंग के लिए हमारे पास एक साइंटिफिक टर्म भी है, हम उसको कहते हैं प्रोजेरिया। तो उसको इस तरह से प्रोजेरिया हो जाएगा। देखो मैंने यहाँ लिखा भी होगा ऊपर नोट्स में, ये देखिए आप, ड्यूरिंग एडल्टहुड जो डिजीज होती है वो सिमंड्स डिजीज है। वीकनिंग ऑफ बोन्स, बोन्स कमजोर हो जाएगी, मसल्स कमजोर हो जाएंगे और अर्ली एजिंग हो जाएगी, प्रोजेरिया हो जाएगा उसको। और हो सकता है मेंस्ट्रुअल एबनॉर्मलिटीज, फीमेल्स में मेंस्ट्रुअल साइकिल भी एबनॉर्मल हो सकता है। ओके बच्चों, सर ग्रोथ हार्मोन के इंजेक्शन से साइड इफेक्ट होते हैं क्या बेटा? साइड इफेक्ट कुछ नहीं होंगे, बस आपको जो है नॉर्मल क्वांटिटी में लेना पड़ेगा, जितना हमारी बॉडी में ग्रोथ हार्मोन नॉर्मली बनता है उतना ही लेते हैं और उससे लंबाई बढ़ जाती है। ओके, तो ये मैंने आज आपको समझा दिया ग्रोथ हार्मोन से रिलेटेड चार ही डिजीजेज है बच्चों, आपको चारों की चारों डिजीजेज याद रखनी है। कौन कौन सी? एक जाइजेंटिज्म हो जाएगा, hyper secretion during childhood, acromegaly हो जाएगा, हाइपर सिक्रीशन ड्यूरिंग एडल्टहुड। एक है हाइपोसिक्रीशन से pituitary dwarfism, ateliosis, Lorrain Levy syndrome. इसमें बोने रह जाएंगे, ड्वार्फ रह जाएंगे, छोटे रह जाएंगे, उनको क्या कहेंगे? मिजेट्स कहेंगे हम, है ना। मेंटल डेवलपमेंट नॉर्मल होगा, रिप्रोडक्टिव डेवलपमेंट भी उनका नॉर्मल होगा। ओके बच्चों, आगे बढ़ते हैं अब और नया हार्मोन पढ़ते हैं हमारी पिट्यूटरी से बनने वाला। और अब जो नया हार्मोन मैं आपके साथ डिस्कस करने जा रहा हूं बच्चों, प्रोलैक्टिन हार्मोन है। So it is a very interesting hormone, बड़ा मज़ेदार हार्मोन है ये प्रोलैक्टिन हमारे लिए। आ, कुछ हार्मोन होते हैं जो बड़े इंटरेस्टिंग हार्मोन है, मैं समझा देता हूँ आपको प्रोलैक्टिन कैसे क्या करता है। तो सुनिए, प्रोलैक्टिन हार्मोन के बारे में बात करते हैं। सबसे पहली बात तो ये आपका पीआरएल जो है ये पेप्टाइड हार्मोन है, अगेन मतलब प्रोटीन हार्मोन है, ये प्रोटीन से बना हुआ है। मैंने आपको पहले भी समझाया कि हाइपोथैलेमस और पिट्यूटरी के जितने भी हार्मोन है वो सारे के सारे प्रोटीन हार्मोन होते हैं, है ना। तो हमारा जो हाइपोथैलेमस होता है वहाँ से ये डायग्राम हम बार बार बनाते हैं, कई बार बना चुके हैं, एक बार फिर से सीख लीजिए। देखो तो यहाँ पर ये हमारे पास एंटीरियर पिट्यूटरी है, इसी की तो हम बात कर रहे हैं, इसी के हार्मोन हम पढ़ रहे हैं। तो ऊपर से हमारे पास एक हार्मोन आता है जिसका नाम है P R L R H, P R L releasing hormone, वो एंटीरियर पिट्यूटरी में आता है और फिर हमारी एंटीरियर पिट्यूटरी से प्रोलैक्टिन पी आर एल का प्रोडक्शन होता है। ठीक है बेटा। और अगर ऊपर से आपके दूसरा हार्मोन आ रहा है P R L I H आता है, प्रोलैक्टिन इनहिबिटरी हार्मोन, तो वो क्या करेगा बेटा कि वो आपके पी आर एल का प्रोडक्शन रोक देगा। तो देखिए ये आपको ध्यान रखना है, यहाँ पर इस पर समझ लीजिए कि P R L R H जो है वो पी आर एल का प्रोडक्शन कराएगा, P R L I H जो है वो पी आर एल के प्रोडक्शन को इनहिबिट करेगा। और कल की टेबल अगर आपको याद हो तो मैंने बताया कि जो P R L I H होता है ये और कुछ भी नहीं है, ये डोपामाइन होता है। आया समझ में? डोपामाइन। वो टेबल आप देखोगे तो पता चल जाएगा। तो जो P R L I H होता है वो और कोई भी नहीं है, वो आपका डोपामाइन है। अब सुनिए ध्यान से समझें आप, ये जो पी आर एल हार्मोन है इसका प्रोडक्शन नॉर्मली नहीं होता है। क्यों नहीं होता है? कारण बड़ा सीधा सा है कि ये जो डोपामाइन है ना बेटा, इसका नॉर्मली लेवल हमेशा हाई रहता है। मतलब आपके जो हाइपोथैलेमस है वो हमेशा P R L I H का प्रोडक्शन करता है, और अगर ये P R L I H का प्रोडक्शन करेगा तो ऐसे में हमारी बॉडी पी आर एल का प्रोडक्शन नहीं करती है। बॉयज़ में, मेल्स में, सुनेंगे आप ध्यान से, बॉयज़ में, मेल्स में तो पूरी लाइफ, पूरी लाइफ डोपामाइन का लेवल हाई रहता है, और ऐसे में मेल में तो पी आर एल का प्रोडक्शन होता ही नहीं है, बहुत ही कम क्वांटिटी में, इनसिग्निफिकेंट क्वांटिटी में पी आर एल का प्रोडक्शन होता है। मतलब प्रोलैक्टिन का मेल में कोई रोल नहीं है। ठीक है, अब बात करते हैं फीमेल्स की। फीमेल्स में भी डोपामाइन का लेवल नॉर्मली हाई रहता है, तो ऐसे में इवन फीमेल्स में भी पीआरएल का प्रोडक्शन नहीं होता है। समझ में आई बात मेरी? क्लियर? क्यों? क्योंकि हमेशा हाइपोथैलेमस डोपामाइन का प्रोडक्शन करता है और उस डोपामाइन के प्रोडक्शन के कारण एंटीरियर पिट्यूटरी से प्रोलैक्टिन का प्रोडक्शन नहीं होता है। इसका मतलब फीमेल में भी पीआरएल नहीं बनता है, फीमेल्स में भी प्रोलैक्टिन का प्रोडक्शन नहीं होता है। लेकिन प्रेगनेंसी के टाइम पे, अब सुनिएंगे आप ध्यान से सीखेंगे, समझेंगे, बड़ा कॉम्प्लिकेटेड आने वाला है, सिंपल सा मेथड नहीं है। मैं आपको बहुत सारी आ, कुछ इंपॉर्टेंट टिप्स देने वाला हूं। और क्या यहाँ से क्वेश्चन आते हैं, हाँ ये बुक्स में जो चीज़ें मैं आपको पढ़ाने जा रहा हूँ, हो सकता है आपको एक जगह नहीं मिलेगी, अलग-अलग जगह मिलेगी। और मैंने पीआरएल के जितने भी फंक्शंस हैं वो एक साथ यहाँ पर इकट्ठे किए हैं। आपको पीआरएल के फंक्शंस अच्छे से सीखने हैं और समझने हैं। तो बच्चों सुनिए, तो मैं शुरुआत करता हूं बच्चों प्रेगनेंसी से। तो जैसे ही कोई फीमेल, देखो मेल में तो कभी पीआरएल बनेगा ही नहीं, तो मेल की बात छोड़ देते हैं अपन। प्रेगनेंसी, जैसे ही कोई फीमेल प्रेग्नेंट होती है तो ऐसे में क्या होगा कि डोपामाइन का लेवल जो होता है वो कम हो जाएगा। डोपामाइन का लेवल जैसे ही कम हो जाएगा, पीआरएल का प्रोडक्शन शुरू हो जाएगा। पीआरएल प्रोडक्शन बिगिंस। कब बिगिन हो गया ये बेटा? ये प्रेगनेंसी से ही बढ़ने लग जाता है। आया समझ में आपको? तो मान लीजिए मैं यहाँ पर एक, एक चार्ट भी बनाऊंगा, एक ग्राफ भी बनाऊंगा। सीखेंगे आप बच्चों इस ग्राफ को कि यहाँ हम नौ महीने बना लेते हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ और ये नौ महीने। नौ महीने की प्रेगनेंसी होती है नॉर्मली। तो अपन ने ये यहाँ से लेकर यहाँ तक का ये जो पूरा पीरियड है ये प्रेगनेंसी पीरियड है। अब मैं आपको यहाँ पर प्रोलैक्टिन का लेवल समझा रहा हूँ। जैसे जैसे प्रेगनेंसी आगे बढ़ती वैसे वैसे उस महिला की बॉडी में पीआरएल का लेवल भी बढ़ता है। फिर से बना देता हूँ मैं ये इस तरह से, देखिए आप, तो यहाँ पर आप पहुँच गए हैं और ये देखिए नौ महीने की उम्र, हम्म, नौ महीने की उम्र नहीं, नौ महीने की प्रेगनेंसी होते होते उस फीमेल की बॉडी में पीआरएल का प्रोडक्शन काफी बढ़ चुका है। तो थ्रू आउट the pregnancy, सुनेंगे, through out the pregnancy female की बॉडी में पीआरएल का प्रोडक्शन, पीआरएल का लेवल बढ़ता जाता है। लेकिन एक और बात है यहाँ ध्यान से सुनो, और वो दूसरी बात यह है बेटा कि जो प्लेसेंटा होता है ना बेटा, जो प्रेग्नेंट लेडी है, तो प्रेग्नेंट है मतलब उसके यूटरस में फीटस है, वहां पर एक भ्रूण है, एक एम्ब्रियो है और वहां पर एक प्लेसेंटा है। तो उस प्लेसेंटा से ईस्ट्रोजन और प्रोजेस्टेरोन नाम के हॉर्मोन्स बनते हैं। आपने इन दो हार्मोन के नाम पहले भी सुने होंगे। ईस्ट्रोजन और प्रोजेस्टेरोन का प्रोडक्शन नॉर्मली ओवरी से होता है, लेकिन प्रेगनेंसी में ईस्ट्रोजन और प्रोजेस्टेरोन का प्रोडक्शन प्लेसेंटा से भी होता है और खूब सारा होता है। तो ऐसे में पूरे नौ महीने में उस फीमेल की बॉडी में, उस प्रेग्नेंट लेडी की बॉडी में ईस्ट्रोजन और प्रोजेस्टेरोन का लेवल भी काफी हाई होता है। तो मैं यहाँ पर अब दो ग्राफ और बना रहा हूँ। एक ग्राफ में ये देखो यहाँ बना रहा हूँ, एक लाइन बना रहा हूँ। ये बच्चों मैंने ईस्ट्रोजन की बनाई है और इसके साथ साथ मैं एक यहाँ पर ब्लैक कलर की लाइन बना रहा हूँ जो मैं प्रोजेस्टेरोन की बना रहा हूँ। ओके, ये हमारे पास ईस्ट्रोजन की हो गई और ये एक दूसरी लाइन हमारे पास प्रोजेस्टेरोन। देखो उसकी बॉडी में प्रोजेस्टेरोन का लेवल, ये गलत तो नहीं बनाया मैंने? हाँ बिल्कुल सही बनाया। तो ये देखिए थोड़ा सा मैंने यहाँ पर चेंज किया है एंड में जाते जाते। ये हमारे पास यहाँ एक लाइन और बना देता हूँ मैं, रेड कलर से डॉटेड लाइन बना रहा हूँ। तो यहाँ ये पता चल रहा है कि यहाँ इस दिन पार्चुरेशन होने वाला है, मतलब बच्चे का, बच्चे की डिलीवरी होने वाली, इस दिन नौ महीने पूरे हो रहे हैं, तो ये हो जाएगा हमारे पास पार्चुरेशन। समझना बच्चों में ये सारी चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट है हमारे लिए, ठीक है। अब पहले मैं लिख देता हूँ यहाँ पर ये कौन सा लाइन किसकी है। ये जो नीचे की ओर मैंने आपको बना के बताई है, ये वाली लाइन हमारे पास, ये हमारे पास पीआरएल की है, ये पीआरएल की हो जाएगी। और ये जो पर्पल कलर की लाइन है हमारे पास, ये हमारे पास ईस्ट्रोजन की है, this is oestrogen level. और ये जो ब्लैक कलर की लाइन मैंने बनाई है, ये ब्लैक कलर की लाइन जो है वो प्रोजेस्टेरोन का लेवल है, ठीक है बेटा। दोनों का लेवल, एक और बड़ी मजेदार बात है, दोनों का लेवल थ्रू आउट the pregnancy बढ़ रहा है, लेकिन अगर रेशो देखो ना आप, तो हमेशा प्रोजेस्टेरोन का रेशो थोड़ा हाई रहेगा और एस्ट्रोजन का थोड़ा कम होगा, लेकिन पार्चुरेशन के पास में पहुंचते पहुंचते एस्ट्रोजन का लेवल बढ़ जाएगा और प्रोजेस्टेरोन का थोड़ा सा कम हो जाएगा। अब इसके बारे में अभी बात नहीं करेंगे हम, ये ग्राफ बना दिया मैंने, इसके बारे में बात करेंगे जब मैं आपको रिप्रोडक्टिव सिस्टम पढ़ूंगा। अभी मैं आपको ये समझाना चाहता हूं कि जो हमारा पीआरएल हार्मोन है, सुनेंगे आप, इसका जो मेन फंक्शन होता है, पीआरएल हार्मोन जो होता है, इसका मेन फंक्शन है जो हमारी मेमोरी ग्लैंड्स हैं, हमारी जो मेमोरी ग्लैंड्स होती है, वहां उन मेमोरी ग्लैंड्स में मिल्क का प्रोडक्शन करवाता है। ये आया समझ में आपको? मिल्क का प्रोडक्शन करवाएगा, ये पीआरएल का मेन फंक्शन है। एक ही तो मेन फंक्शन है बच्चों पीआरएल का, बस याद रखो आप, प्रोलैक्टिन, लैक्टोज शुगर दूध में होती है, लैक्टोवर्ड है ना बेटा। तो प्रोलैक्टिन का क्या मेन फंक्शन है? प्रोलैक्टिन का मेन फंक्शन है कि ये हमारी मेमोरी ग्लैंड्स में मिल्क का प्रोडक्शन करवाता है। उसमें मिल्क का प्रोडक्शन बोला हूं, प्रोडक्शन रिलीज नहीं बोला हूं मैंने, क्योंकि आगे जाके दो हार्मोन आएंगे। ब्रेस्ट पे आपके दो हार्मोन काम करते हैं, एक पीआरएल प्रोलैक्टिन जो मिल्क का प्रोडक्शन करवाएगा, और एक आगे जाके ऑक्सीटोसिन आएगा वो मिल्क को रिलीज करवाएगा। तो इसलिए आप यहाँ पर बहुत ही आपको ध्यान से सुनना है कि ये मिल्क का हमने यहाँ क्या करवाया, प्रोडक्शन करवाता है। ओके, स्टार लगा देते हैं हम यहाँ पर, मिल्क का रिलीज नहीं करवाएगा, ये मिल्क का प्रोडक्शन करवाएगा। कौन करवा रहा है बेटा? पीआरएल हार्मोन करवा रहा है, प्रोलैक्टिन करवा रहा है। अब हमारे दिमाग में क्वेश्चन आएगा कि प्रेगनेंसी के टाइम पे, सुनना ध्यान से, प्रेगनेंसी के टाइम पर पीआरएल का लेवल बढ़ रहा है, तो क्या कोई महिला जब प्रेग्नेंट होती है तब उसके ब्रेस्ट में, उसकी मेमोरी ग्लैंड में मिल्क का प्रोडक्शन होगा कि नहीं होगा? तो आंसर होगा नो। उस समय प्रेगनेंसी के जो नौ महीने होंगे उस समय भले ही फीमेल की बॉडी में पीआरएल का लेवल लगातार बढ़ रहा है, लेकिन उसके ब्रेस्ट में मिल्क का प्रोडक्शन नहीं होगा। अब आप पूछोगे कि क्यों नहीं होगा, पीआरएल का लेवल तो बढ़ रहा है और पीआरएल का मेन काम ही यही है कि वो मेमोरी ग्लैंड में मिल्क का प्रोडक्शन कराता है। तो बच्चों इसका जवाब ये है कि ये जो दो हमारे हार्मोन है, कौन? प्रोजेस्टेरोन और ईस्ट्रोजन, इनका लेवल काफी ज्यादा है। ये इस पीआरएल के प्रोडक्शन को इन्हीं प्रोडक्शन के नहीं, इसके फंक्शन को इनहिबिट करके रखते हैं। मतलब ये जो आपका पीआरएल है ये मेमोरी ग्लैंड में जो मिल्क का प्रोडक्शन कराता है, तो हमारे ये जो दोनों बदमाश हार्मोन जो है ना बेटा, बदमाश तो बदमाश तो क्या है, वो स्मार्ट हार्मोन है, एक आपका ईस्ट्रोजन और एक आपका प्रोजेस्टेरोन। ये दोनों हार्मोन इस जगह पर जाके चेक लगा देते हैं, मतलब पीआरएल को काम नहीं करने देते हैं, ब्रेस्ट में मिल्क का प्रोडक्शन नहीं करने देते हैं। तो आपको मेरे क्वेश्चन का जवाब मिल गया। मैं क्या कह रहा हूं कि जो हमारी प्रेगनेंसी होती है उस प्रेगनेंसी में पीआरएल का लेवल तो काफी ज्यादा होता है, लेकिन फिर भी ब्रेस्ट में मिल्क का प्रोडक्शन नहीं हो पाएगा, क्योंकि ये जो हमारा प्रोजेस्टेरोन है और ये जो हमारा ईस्ट्रोजन है ये इस पीआरएल को काम नहीं करने देंगे। Is that clear? तो भले ही फीमेल की बॉडी में पीआरएल का लेवल हाई रहे, ब्रेस्ट में मिल्क का प्रोडक्शन नहीं होगा। अब सुनो क्या होगा, इस दिन पार्चुरेशन हो जाएगा, बच्चे की डिलीवरी हो जाएगी, और जैसे ही बच्चे की डिलीवरी होगी प्लेसेंटा टूट के बाहर आ जाएगा। समझ में आई मेरी बात आपको? प्लेसेंटा टूट के बाहर आ जाएगा, और जैसे ही प्लेसेंटा टूट के बाहर आ जाएगा, अब ईस्ट्रोजन और प्रोजेस्टेरोन का प्रोडक्शन करने वाला कोई नहीं बचा। मतलब just after the birth female की बॉडी में प्रोजेस्टेरोन का लेवल और ईस्ट्रोजन का लेवल दोनों के लेवल बिल्कुल कम हो जाएंगे, और जैसे इनके लेवल कम होंगे, हमारा प्रोलैक्टिन तो काम कर ही रहा है, प्रोलैक्टिन का लेवल तो बढ़ा हुआ है ये, तो अब इनकी एब्सेंस में, किनकी एब्सेंस में, ईस्ट्रोजन और प्रोजेस्टेरोन की एब्सेंस में प्रोलैक्टिन आसानी से मिल्क का प्रोडक्शन शुरू कर देगा। आया समझ में? तो यही कारण है कि जब जन्म होता है बच्चे का, उसके बाद मां की बॉडी में मिल्क का प्रोडक्शन शुरू हो जाता है। क्यों? क्योंकि अब ये दो हार्मोन रहे ही नहीं वहां पे। कौन से दो हार्मोन नहीं रहे? एक तो ईस्ट्रोजन नहीं रहा और एक प्रोजेस्टेरोन नहीं रहा। क्या बच्चों ये बात आपको समझ में आई यहां तक? I hope कि ये बात आपको अच्छे से समझ में आ गई होगी। ओके, अब और आगे की ले साक्षी जारोली ने क्या, तो तब तक वो मिल्क जाएगा कहां? अरे मिल्क बनेगा ही नहीं तो कहां से जाएगा? हाँ, projects progesterone and oestrogen work as dopamine. बहुत भटनागर गलत बात बोल रहा है तू फिर से। मैं जो डोपामाइन है वो प्रोलैक्टिन के प्रोडक्शन को बंद करता है, यहां प्रोलैक्टिन का प्रोडक्शन बंद नहीं हो रहा है, प्रोडक्शन तो हो रहा है, बस प्रोलैक्टिन अपना काम नहीं कर पा रहा है, वो मिल्क सिंथेसिस नहीं करवा पा रहा है। भाई प्रोलैक्टिन प्रोलैक्टिन मिल्क सिंथेसिस क्यों नहीं कर पा रहा है? क्योंकि उस प्रोलैक्टिन को अपना काम करने से रोक रहे हैं। कौन रोक रहे हैं? एक तो प्रोजेस्टेरोन रोक रहा है और एक ईस्ट्रोजन रोक रहा है। आया समझ में? यार तुम है ना फालतू के क्वेश्चन पूछते हो। हृदयांशी, ओवरीज से तो ईस्ट्रोजन प्रोजेस्टेरोन रिलीज होगा नहीं होगा, ओवरीज से भी ईस्ट्रोजन और प्रोजेस्टेरोन नहीं बनेगा।
सर अगर सेकंड बेबी का बर्थ होगा तो भाई सेकंड बेबी में ये प्रोसेस वापस रिपीट होगा। मैं भगवान, वेरी मतलब क्या तुम्हारा इमेजिनेशन है बच्चों, इतना वाइल्ड इमेजिनेशन होता है तुम्हारा। चलो अब आगे की बात सुनो, एक और बात समझा रहा हूँ। जब बच्चा माँ का दूध पिएगा तो जब वो ब्रेस्ट को सक करेगा, ब्रेस्ट की टिप पर जो निप्पल्स होते हैं, तो जब बच्चा उन निप्पल्स को सक करेगा तो बच्चे का जो सकलिंग एक्शन होगा ना, तो ब्रेस्ट से एक सिग्नल ब्रेन में जाएगा, पिट्यूटरी में जाएगा और वहाँ से प्रोलैक्टिन का लेवल और बढ़ने लगेगा। तो बच्चा जो है माँ के ब्रेन को सिग्नल देगा प्रोलैक्टिन के प्रोडक्शन के लिए। कैसे? जब जब बच्चा दूध पिएगा तब तब मदर की बॉडी में पीआरएल का लेवल बढ़ने लगेगा। तो क्या होगा कि जन्म के बाद पीआरएल का ग्राफ ऐसे चलेगा, कम होगा बढ़ेगा, कम होगा बढ़ेगा, कम होगा बढ़ेगा, कम होगा बढ़ेगा। तो ये ऐसे क्यों फ्लक्चुएट हो रहा है? तो बेटा ये जो ऊपर टिप आ रही ना, यहाँ ऊपर की तरफ, ये जो बढ़ा हुआ लेवल है ये तब का लेवल है जब जब बच्चा दूध पी रहा है, और ये जो लो लेवल है ना, मतलब जब बच्चा दूध नहीं पी रहा है तो फिर पीआरएल का लेवल वापस उस समय कम हो जाएगा। तो जन्म के बाद पीआरएल का लेवल ऐसे फ्लक्चुएट करेगा। ये सारी चीजें जो मैं इस ग्राफ में यहाँ समझा रहा हूँ आपको बच्चों, ये मैंने ऊपर नोट्स में, कहाँ है इसके नोट्स, ये सारे, ये जो इतने सारे मैंने नोट्स यहाँ पर बना रखे हैं, इन नोट्स में मैंने सारी चीजें लिखी हुई है। अब एक और बात सुनो, अभी खत्म नहीं हुआ है, अभी एक बड़ी इंपॉर्टेंट चीज और आ रही है, सुनेंगे आप ध्यान से सीखेंगे। देखिए बच्चों, अगले नॉर्मली जो है, जो महिलाएँ होती है वो एक साल तक, डेढ़ साल तक अपने बच्चे को दूध पिलाती है। छः महीने तो मान के चलो, छः महीने तक तो बच्चे की जो ग्रोथ होती है वो माँ के दूध से ही होती है, मदर्स मिल्क से ही होती है। छः महीने बाद जो है उसको हम दूसरा खाना भी देना शुरू करते हैं। सुनो अब मेरी बात को ध्यान से, यहाँ बड़ी इंपॉर्टेंट, और वो बड़ी इंपॉर्टेंट बात यह है कि ये जो आपको पीआरएल का लेवल दिखाई दे रहा है ना अगले छः महीने, अच्छा मैं इस ग्राफ में अब एक काम कर देता हूँ, आगे के छः महीने और ले रहा हूँ, नौ महीने तो ये हो गए हमारे पास, उसके बाद वापस one two three four five six कर दिया मैंने। अब ये, ये बाद के जो महीने हैं ना बच्चों, ये, ये वन टू थ्री, ये जन्म के बाद के महीने हैं। इस समय आपने देखा माँ की बॉडी में पीआरएल का लेवल हाई है। ये पीआरएल अब एक काम और करेगा। पहला काम तो क्या कर रहा है, ये पीआरएल आपके ब्रेस्ट के अंदर मेमोरी ग्लैंड में मिल्क का प्रोडक्शन करवा रहा है। सुनना आप मेरी बात को ध्यान से, very important point I am going to explain now. The PRL during lactation, the PRL level remain high, the PRL level remain high during lactation. अब यहाँ पर जो बच्चे इंग्लिश अच्छे से नहीं जानते हैं, लैक्टेशन का मतलब होता है माँ जब तक बच्चे को दूध पिलाएगी उस पीरियड को लैक्टेशन कहते हैं। तो आप अपनी नोटबुक में लिख लेना। फिर से रिपीट कर रहा हूं, लैक्टेशन का क्या मतलब होता है, माँ जब तक अपने बच्चे को दूध पिलाएगी आ, उस पीरियड को हम लैक्टेशन पीरियड कहेंगे। तो मैं ये कह रहा हूं कि बच्चा जब जब दूध पिएगा माँ को सिग्नल मिलेगा, और माँ को सिग्नल मिलेगा तो माँ जो है प्रोलैक्टिन का, पीआरएल का प्रोडक्शन करेगी। तो मैंने क्या लिखा, the PRL level remain high during lactation. अब सुनेंगे आप एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट, ये जो आपका पीआरएल है, प्रोलैक्टिन हार्मोन जो है, ये आपके हाइपोथैलेमस पर एक्ट करता है। कहां पर? हाइपोथैलेमस पर एक्ट करता है और हाइपोथैलेमस को जीएनआरएच के प्रोडक्शन के लिए रोक देता है। जीएनआरएच, गोनेडोट्रोपिन रिलीजिंग हार्मोन। बच्चों आपने ऊपर जो लिस्ट थी हमारी, उस लिस्ट में देखा होगा, मैं ऊपर जा रहा हूं, कहां गए हमारे हार्मोन्स की लिस्ट, आ, और ऊपर होगी, ग्रोथ हार्मोन से भी ऊपर। देखिए ये रही हमारे पास, ये देखो आपके पास दो हार्मोन एफएसएच और एलएच, इन दोनों हार्मोन को हम कंबाइंडली गोनेडोट्रोपिन कहते हैं। एक और लिस्ट है हमारे पास, कहाँ गई देखो, मैंने यहीं कहीं लिखा था, मुझे याद आ रहा है, ये रही हमारे पास। तो यहाँ देखो ये जो एफएसएच और एलएच है जो आपके एंटीरियर पिट्यूटरी से बनते हैं, इन दोनों हार्मोन को कंबाइनली हम गोनेडोट्रोपिन कहते हैं, गोनेडोट्रोपिन कहते हैं। ओके, इन गोनेडोट्रोपिन की कहानी क्या है वो भी समझाता हूँ। ये सारी चीज़ें प्रोलैक्टिन से जुड़ी हुई है बच्चों, और ये हमें सीखनी है, समझनी है, क्योंकि यहाँ से बहुत सारे क्वेश्चन बनते हैं। और अब पर्टिकुलरली अब जो सिखाने जा रहा हूँ उसमें और ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनेगा। तो देखिए आप, मैं समझा देता हूँ आपको। यहाँ देखिए आपका ये जो हाइपोथैलेमस है और ये हमारी जो पिट्यूटरी है, ओके, ये हमारी एंटीरियर पिट्यूटरी हो गई। अब ऊपर से एक हार्मोन बनेगा जीएनआरएच, गोनेडोट्रोपिन रिलीजिंग हार्मोन। ये हार्मोन एंटीरियर पिट्यूटरी में जाएगा और एंटीरियर पिट्यूटरी को स्टिमुलेट करेगा, तो इससे आपकी एंटीरियर पिट्यूटरी से दोनों गोनेडोट्रोपिन बनेंगे, एलएच भी बनेगा ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन, एफएसएच भी बनेगा फॉलिकुलर स्टिमुलेटिंग हार्मोन। ये सारी कहानी किसकी समझा रहा हूं, फीमेल की समझा रहा हूं। अब ये एफएसएच और एलएच दोनों उस फीमेल की ओवरी में पहुंचेंगे। कहां पहुंचेंगे? ओवरी में पहुंचेंगे। और ओके, बिल्कुल जीएनआरएच का टारगेट ओवरी नहीं है, सचिन गलत बोल रहा है तू। जीएनआरएच जो होता है उसका टारगेट एंटीरियर पिट्यूटरी होती है, फिर एंटीरियर पिट्यूटरी से आपके एलएच और एफएसएच बनते हैं। दोनों को कंबाइनली हम, दोनों को कंबाइनली हम क्या नाम से जानते हैं? दोनों को हम गोनेडोट्रोपिन के नाम से जानते हैं। समझ में आई बात आपको? और दोनों हार्मोन आपके एलएच और एफएसएच जो हैं वो आपके ओवरी में पहुंचेंगे और ओवरी में ओवम का प्रोडक्शन करवाएंगे, ओवम का डेवलपमेंट करवाएंगे, हम ऐसे लिखना चाहिए, ओवम का डेवलपमेंट करवाएंगे।
और आपके ओवरी से दो हार्मोन भी बनेंगे। अभी ब्रीफ में बता रहा हूं, डिटेल में नहीं बता रहा हूं। ईस्ट्रोजन भी बनेगा और प्रोजेस्टेरोन भी बनेगा। और ये जो आपका प्रोजेस्टेरोन हार्मोन है ये पर्टिकुलरली यूटरस पे काम करता है, यूटरस पर एक्ट करता है, और उससे फीमेल में जो मेंस्ट्रुअल साइकिल है वो चलने लग जाता है। ओके, समझ में आया? यूटेराइन साइकिल है, वो सारा प्रोजेस्टेरोन एक बड़ा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। ये कहानी मैं आपको बाद में सिखाऊंगा, समझाऊंगा, अभी मैं रिप्रोडक्टिव हार्मोन्स की डिटेल नहीं बता सकता, तो बड़ा ही ब्रीफली बताया। और मैं आपको यहाँ ये समझाना चाह रहा हूं कि हमारा जो पीआरएल है जन्म के बाद, जन्म के बाद ये जो पीआरएल है, कौन सा वाला, ये प्रोलैक्टिन जो है ना बेटा, ये पीआरएल क्या करेगा कि जीएनआरएच के प्रोडक्शन को बंद करवा देता है। ये आपके प्रोलैक्टिन का एक बड़ा ही इंपॉर्टेंट फंक्शन है, यहाँ माइनस लगा दिया मैंने। यानी क्या होगा कि जन्म के बाद जब तक बच्चा दूध पिएगा, एटलीस्ट छह महीने तक, एटलीस्ट छह महीने तक जब बच्चा दूध पिएगा तो उस दूध पीने की वजह से माँ की बॉडी में पीआरएल का लेवल हाई रहेगा, और पीआरएल का लेवल हाई रहेगा तो जीएनआरएच का प्रोडक्शन नहीं हो पाएगा। और उसके बाद उस फीमेल की बॉडी में जो बच-, जो माँ अपने बच्चे को दूध पिला रही है, अगले छह महीने तक, बच्चे के जन्म के बाद अगले छह महीने तक न तो उसकी बॉडी में एलएच बनेगा, न उसकी बॉडी में एफएसएच बनेगा, और न उसकी ओवरी के अंदर ओवम का डेवलपमेंट होगा, न उसकी ओवरी से ईस्ट्रोजन बनेंगे, न प्रोजेस्टेरोन बनेंगे, न यूट्रस में मेंस्ट्रुअल साइकिल चलेगा। मतलब ये हो गया बेटा कि जन्म के बाद अगले छह महीने तक एटलीस्ट मैक्सिमम सिक्स मंथ्स की अगर हम बात करें तो उस फीमेल की बॉडी में मेंस्ट्रुअल साइकिल नहीं चलेगा। आया समझ में? और इस कंडीशन को हम कहते हैं लैक्टेशनल एमेनोरिया। लैक्टेशनल एमेनोरिया कहते हैं, लैक्टेशनल एमेनोरिया। आया समझ में? ए मतलब एब्सेंट और मेनोरिया मतलब मेंस्ट्रुअल साइकिल। तो यानी कि अगले छह महीने तक भी वो महिला की बॉडी के अंदर मेंस्ट्रुअल साइकिल नहीं चलेगा और न ही, अ, उसके बॉडी में ओवम का डेवलपमेंट होगा। समझ में आई बात आपको? तो अगर इन छह महीने के पीरियड में, सुनिए, अगर इन छह महीने के पीरियड में वो जो महिला है अपने हस्बैंड के साथ फिर से सेक्सुअल इंटरकोर्स करती है तो क्या वो प्रेग्नेंट हो पाएगी? क्वेश्चन है मेरा आप लोगों से कि क्या वो छह महीने में फिर से प्रेग्नेंट हो पाएगी वो महिला इन छह महीनों में अगर अपने हस्बैंड के साथ सेक्सुअल इंटरकोर्स करेगी? बिल्कुल बिल्कुल करेक्ट आंसर है बच्चों आप लोगों का। वो एटलीस्ट अगले छह महीने तक प्रेग्नेंट नहीं होगी। क्यों नहीं होगी अब अगले छह महीने में वो? ओके, तो बिल्कुल सीधी सी बात है कि क्योंकि जब तक वो बच्चे को दूध पिलाएगी उसकी बॉडी के अंदर पीआरएल का लेवल हाई रहेगा और वो जो पीआरएल होगा उसके जीएनआरएच का प्रोडक्शन रोक के रखेगा। क्या उससे लैक्टेशनल एमेनोरिया कहते हैं? बिल्कुल चेतन, मैंने यही तो लिखा है, उसको हम लैक्टेशनल एमेनोरिया कहते हैं। ओके, समझ में आई बात आपको? मैं इसको सही ढंग से लिख लेता हूं, लैक्टेशनल एमेनोरिया, लैक्टेशनल एमेनोरिया।
ये what you mean by lactational amenorrhoea? Amenorrhoea का मतलब होता है absence of menstrual cycle. Amenorrhoea का क्या मतलब होता है? एमेनोरिया का मतलब होता है absence of menstrual cycle, absence of menstrual cycle, ठीक है। और आगे क्या लगा दिया? लैक्टेशनल एमेनोरिया लगा, लैक्टेशनल लगा दिया, मतलब ये हो गया दूध, बच्चे को दूध पिलाने की वजह से मेंस्ट्रुअल साइकिल नहीं हो रहा है, ठीक है बच्चों। और दुनिया के कई देशों में बच्चे को जितना ज्यादा दूध पिलाते हैं, वैसे तो ये मैक्सिमम जो इसकी इफेक्टिवनेस है वो छह महीने तक है, बाद में फिर क्या रिस्की हो जाता है मामला। महिला सोचे कि मैं बच्चे को दूध पिला रही हूँ, पर फिर क्या बेटा कि छह महीने के बाद सिग्नल उतना पावरफुल नहीं मिलता है, तो उसको पता भी नहीं चलेगा माँ को, और कब माँ की बॉडी में पीआरएल का लेवल कम हो जाएगा। तो पर एटलीस्ट छह महीने तक तो हम ये मान कर चलते हैं कि उसके पीआरएल का लेवल हाई रहेगा। तो ये जो लैक्टेशनल एमेनोरिया है ना बेटा, it is a natural method of contraception, it is a natural method of contraception, natural method of contraception. इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं होता। जितने भी contraceptive method, natural contraceptive methods होते हैं ना बेटा, उनके कोई साइड इफेक्ट नहीं होते। हाँ, फेलियर के चांसेस हाई होते हैं ऑफ कोर्स, क्योंकि छह महीने, क्या क्वेश्चन आया, it means after six months of birth sexual intercourse does not need any. हाँ बिल्कुल अनिशा ने सही जवाब दिया, it means after six months of birth, after six months of birth नहीं, after six months of birth नहीं, सिक्स मंथ्स आफ्टर बर्थ, इसको ऐसे बोलें कि six months after birth, birth के अगले छह महीने तक आपको किसी कॉन्ट्रासेप्टिव मेथड की जरूरत नहीं होती है, क्योंकि उस समय उस महिला का जो मेंस्ट्रुअल साइकिल और ओवरी का जो ओवेरियन साइकिल है वो बिल्कुल बंद रहेगा। कॉन्ट्रासेप्टिव मीन्स बच्चों, कॉन्ट्रासेप्टिव का मतलब होता है ऐसे मेथड्स जिनसे हम जो बच्चे का जो प्रेगनेंसी जो है उसको रोके, उसको हम कॉन्ट्रासेप्टिव मेथड्स कहते हैं। जैसे मार्केट में कॉन्डम्स आते हैं या दूसरी कई सारी टेबलेट्स आती हैं जिनको खाने से बच्चे नहीं होते हैं, प्रेगनेंसी नहीं होती, तो उनको कॉन्ट्रासेप्टिव मेथड कहते हैं। और ये हमारे पास यहाँ एक कॉन्ट्रासेप्टिव मेथड है बेटा, नेचुरल कॉन्ट्रासेप्टिव मेथड है। Is that clear? समझ में आया आप लोगों को? ओके फाइन। तो मैंने आपको प्रोलैक्टिन के बारे में समझा दिया, इसके फंक्शंस मैंने आपको समझा दिए। वैसे तो प्रोलैक्टिन का जो मेन फंक्शन है मैंने आपको यही बता दिया कि ये आपकी मेमोरी ग्लैंड्स में मिल्क का प्रोडक्शन कराता है, मेमोरी ग्लैंड्स का डेवलपमेंट भी कराता है। पहली लाइन तो हमारे लिए बड़ी इंपॉर्टेंट हो जाएगी। फंक्शंस में मैंने पहली लाइन लिखी है, it regulate growth of mammary gland and formation of milk. और आगे देखो मैंने लिखा है not release of milk, PRL milk का रिलीज नहीं करवाता है, पीआरएल मिल्क का सिर्फ सिंथेसिस करवाता है। और बाकी सारी बातें मैंने ये जितना अभी मैंने आपको समझाया है ना बेटा, वो सारा यहाँ लिखा हुआ है और I don't think कि मुझे इसको रिपीट करना चाहिए।
Samwal Riyaz Khan, production of egg will also not occur. Obviously बेटा अंडे का डेवलपमेंट भी नहीं होगा, एग भी नहीं बनेगा, उस छह महीने में एग नहीं बनेगा। सर कभी कभी एक परसेंट चांस फीमेल में मिल्क का और पीआरएल का प्रोडक्शन नहीं हो तो उसे क्या बोलेंगे? सर कभी कभी एक परसेंट चांस में फीमेल में आ, आ, मिल्क का और पीआरएल का प्रोडक्शन नहीं हो तो उसको क्या बोलेंगे? उसके लिए एक टर्म मेडिकल में मुझे देखना पड़ेगा। एबनॉर्मल जब मिल्क नहीं होता है या इस तरह की कंडीशन होती है उसको ए गैलेक्टोरिया ऐसा कुछ बोलते हैं बेटा मुझे, I am not sure, लेकिन फिर भी मैं श्योर नहीं हूँ, मैं देख के बता दूंगा। मोहित तेरा जो क्वेश्चन होगा मैं बता दूंगा कि उसके लिए हमारे पास क्या टर्म है, बट मोस्ट प्रोबेबली उसके लिए ए गैलेक्टोरिया टर्म है और कंफर्म करके बता दूंगा मैं तेरे को। ग्रोथ ऑफ ग्लैंड, बिल्कुल मेमोरी ग्लैंड का डेवलपमेंट तो हो गई। हिमांशु ने पूछा है कि अगर डिलीवरी के टाइम बच्चे की डेथ हो जाए तो, बच्चे की डेथ हो जाएगी तो ऑब्वियसली बेटा फिर ये पीआरएल का लेवल कम हो जाएगा। क्यों कम हो जाएगा? मैंने क्या बोला कि मदर में पीआरएल बनेगा कैसे? जब बच्चे बच्चे के सकलिंग एक्शन से। अब क्योंकि बच्चे की डेथ हो गई और बच्चे का सकलिंग एक्शन है ही नहीं, तो फिर मदर की बॉडी में पीआरएल का जो लेवल होगा ना वो फिर एकदम लो हो जाएगा, और ऐसे में फिर उसके मेंस्ट्रुअल साइकिल वगैरह सब जल्दी चालू हो जाएंगे और फिर छः महीने का गैप नहीं रहेगा। बिल्कुल, it means no menstruation six months after birth. बिल्कुल बर्थ के छः महीने तक मेंस्ट्रुएशन नहीं होगा। और क्या कहते हैं उसको, उस टर्म, उसके लिए क्या टर्म है? उसके लिए हमारे पास टर्म है lactational amenorrhoea, absence of menstrual cycle due to lactation. समझ में आया बेटा आप लोगों को? ठीक, अब आपके दिमाग में क्वेश्चन आ रहे होंगे कि पीआरएल के फंक्शंस तो आपको सारे समझ में आ गया। हाइपोगैलेक्टोरिया कहते हैं आयुष, ए गैलेक्टो, उसने पूछा है कि मिल्क का प्रोडक्शन ही नहीं हो रहा है तो नहीं हो रहा है तो उसके लिए ए गैलेक्टोरिया होगी प्रोबेबल टर्म। ओके एनीवे, चलिए बच्चों अब आगे बात सुनते हैं, हम आगे सीखते हैं समझते हैं। Abnormalities related to PRL, abnormalities related to PRL. तो मान लीजिए हाइपोसिक्रीशन हो तो क्या होगा? अब हम मेल में बात करते हैं, हाइपोसिक्रीशन इन मेल तो कोई नई बात है ही नहीं, मेल में बनता ही नहीं है तो it is normal, कोई बीमारी होगी नहीं। मेल में वैसे ही पीआरएल का प्रोडक्शन नहीं होता है क्योंकि मेल में डोपामाइन हमेशा हाई होता है और पीआरएल का प्रोडक्शन होगा ही नहीं, तो कोई कंडीशन डेवलप ही नहीं होगी। हाइपोसिक्रीशन इन मेल नॉर्मल है, नो डिजीज, कोई डिजीज नहीं होगी उसको, क्योंकि वैसे ही वैसे ही मेल के अंदर हाइपोसिक्रीशन रहता है। No function of PRL, no function of PRL in males, males में कोई फंक्शन है ही नहीं।
ठीक है बेटा, आगे चलते हैं हम। और दूसरा हमारे पास अब क्वेश्चन ये आ जाता है कि मान लीजिए मेल में हाइपर सिक्रीशन हो जाए, हाइपर सिक्रीशन इन मेल, तो हाइपर सिक्रीशन से भी वैसे तो कोई प्रॉब्लम नहीं होती है, पर मेल में इरेक्टाइल डिसफंक्शन हो सकता है उससे। Erectile dysfunction, what you mean by erectile dysfunction बच्चों, कि मेल के अंदर जो पेनिस है उसमें सेक्सुअल इंटरकोर्स के टाइम पर जो इरेक्शन होता है वो इरेक्शन नहीं होगा। That is failure of having erection in male, failure of having, failure of erection in penis. Okay बच्चों, तो ये एक कंडीशन डेवलप हो सकती है अगर मेल में पीआरएल का लेवल बढ़ जाए। देखो मैंने फंक्शंस में लिखा भी होगा, यहाँ लिखा हुआ है देखो हाइपर सिक्रेशन ऑफ पीआरएल, नहीं कहाँ लिखा, यहाँ लिखा है the function of prolactin in male is not known, however hyper secretion of prolactin result in erectile dysfunction और इंपोर्टेंस, उसको हम इंपोर्टेंसी भी बोलते हैं बेटा, है ना, ठीक है। बिल्कुल मोहित, मोहित ने सही बोला है कि फीमेल के अंदर भी पीआरएल का प्रोडक्शन ओनली प्रेगनेंसी में होगा। तो बेटा ओनली प्रेगनेंसी नहीं, प्रेगनेंसी और प्रेगनेंसी के बाद जब तक वो माँ अपने बच्चे को दूध पिला रही तब भी होगा। तो फीमेल के अंदर एक, अब जैसे कोई फीमेल है बेटा जिसकी उम्र जो है पच्चीस साल है और पच्चीस साल की उम्र तक अभी उसकी शादी नहीं हुई है और वो कभी प्रेग्नेंट नहीं हुई है, इसका मतलब इन 25 सालों में उसके कभी पीआरएल का प्रोडक्शन नहीं बढ़ता। हाँ एक बात, ये अच्छा क्वेश्चन है, मैं एक बात याद आई, मैं बता देता हूँ आपको कि कहाँ गया हमारे पास ग्राफ था, ये ग्राफ देखो आप, मैंने क्या समझाया आपको कि नॉर्मली डोपामाइन का लेवल हाई रहता है तो ऐसे में पीआरएल का प्रोडक्शन नहीं होता है, ठीक है। लेकिन महिलाओं में, फीमेल्स में, सुनेंगे आप ध्यान से, महिलाओं में जो मेंस्ट्रुअल साइकिल 28 दिन का मेंस्ट्रुअल साइकिल होता है और जब मेंसेस शुरू होते हैं, जब ब्लीडिंग शुरू होती है, उसके ठीक एक दो दिन पहले, सुनेंगे आप, उसके ठीक एक दो दिन पहले डोपामाइन का लेवल कम हो जाता है और पीआरएल का लेवल बढ़ जाता है, पर वो ज्यादा नहीं बढ़ता, इतना नहीं बढ़ेगा कि वो ब्रेस्ट में जाके मिल्क का प्रोडक्शन करवाए, पर हाँ हर महीने, हर मेंस्ट्रुअल साइकिल, हर मेंस्ट्रुअल साइकिल के एंड में जब ब्लीडिंग स्टार्ट होती है उसके एक दो दिन पहले पीआरएल का लेवल थोड़ा सा बढ़ता है और उससे उनके जो ब्रेस्ट होते हैं वो थोड़े से सेंसिटिव हो जाते हैं और उनमें टेंडरनेस आ जाती है। What you mean by tenderness? देखो मैं यहाँ दो टर्म यूज कर रहा हूं, एक होता है पेन, दर्द, मतलब आप बैठे हो, आपके कहीं चोट लगी हुई है, आप बोलो यार मेरा हाथ दर्द हो रहा है, दुख रहा है, दुख रहा है, ऐसे बोलते जाते हो। एक तो होता है पेन और एक वर्ड मैं यहाँ आपको बताने जा रहा हूँ टेंडरनेस। ये हमारी मेडिकल की टर्म है बेटा। टेंडरनेस का मतलब होता है कि अगर बॉडी के किसी पार्ट को आप दबाओ या प्रेस करो और उस समय उसमें अगर दर्द होता है तो उसको फिर हम टेंडरनेस कहते हैं। आया समझ में? तो ये मैंने ऊपर लिखा भी होगा कि कहाँ लिखा है, हम्म, ये देखो यहाँ लिखा हुआ है जस्ट प्रायर टू मेंस्ट्रुएशन, मतलब मेंस्ट्रुएशन से ठीक पहले the dopamine level declines and PRL level increases, but this PRL is not sufficient enough to stimulate milk synthesis. तो उससे यूँ नहीं होगा कि मिल्क सिंथेसिस होने लग जाए, but however it may result in breast tenderness before menstruation. So what you mean by tenderness? Tenderness का मतलब आप समझ जाएँगे कि दबाने पर अगर दर्द होता है तो हम कहेंगे कि उसको टेंडरनेस हो रखी है। आया समझ में? ब्रेस्ट टेंडरनेस मतलब ब्रेस्ट को अगर दबा रहे हैं और उनमें दर्द हो रहा है, तो ऐसा होता है कई सारी फीमेल्स में मेंस्ट्रुएशन से ठीक पहले। तो अब ये किस वजह से हो रहा है? एक दो दिन के लिए ये दर्द रहता है। ये दर्द इसलिए रहता है क्योंकि उस समय पीआरएल का लेवल थोड़ा सा हाई रहता है। ओके बच्चों, समझ में आई बात आपको? तो इस तरह से मैंने आपको सारा समझा दिया। एक और क्वेश्चन है यहाँ पर, एक और फंक्शन बता रखा है, एबनॉर्मलिटी बता रखी फीमेल में। Hyper secretion of PRL in females may result in amenorrhoea. अगर किसी फीमेल में हाइपर सिक्रीशन हो जाएगा तो ऑब्वियसली फिर उसके जीएनआरएच नहीं बनेगा, और जीएनआरएच नहीं बनेगा तो उसके मेंस्ट्रुअल साइकिल बंद हो जाएगा, तो एमेनोरिया हो जाएगा, absence of menstruation and galactorrhoea. क्योंकि देखो पीआरएल का लेवल बढ़ गया। अब एक सिंपल सी बात बता रहा हूं मैं आपको कि एक कोई महिला है 25 साल की, शादी नहीं हुई, प्रेगनेंसी नहीं है, कुछ भी नहीं है, एवरीथिंग is normal है ना, अनमेरिड लाइफ है उसकी, आ, किसी तरह का कोई सेक्सुअल इंटरकोर्स लाइफ में नहीं है, प्रेगनेंसी नहीं है, कुछ भी नहीं है, उसकी पिट्यूटरी में ट्यूमर हुआ और पीआरएल का लेवल बढ़ गया। तो अब पीआरएल का लेवल बढ़ने से क्या हो सकता है? इस पीआरएल के लेवल बढ़ने से एक तो आपके जीएनआरएच का प्रोडक्शन जो होगा वो बंद हो जाएगा, तो उसका मेंस्ट्रुअल साइकिल बंद हो जाएगा, तो मैंने लिखा उसको एमेनोरिया हो जाएगा। और दूसरा, क्योंकि पीआरएल का लेवल बढ़ा हुआ है तो भले ही बच्चे की डिलीवरी नहीं हुई है ना, कुछ भी नहीं हुआ है, ट्यूमर हो गया और ट्यूमर से पीआरएल का प्रोडक्शन हो रहा है, तो फिर उसके ब्रेस्ट में मिल्क का प्रोडक्शन शुरू हो जाएगा। और उसके लिए हमारे पास एक टर्म है गैलेक्टोरिया, इनअप्रोप्रिएट लैक्टेशन, मतलब एबनॉर्मल उसके मिल्क का प्रोडक्शन हो रहा है और उसके लिए हम क्या कहते हैं, ए गैलेक्टोरिया। तो ये फीमेल में ये कंडीशन डेवलप हो जाएगी। आया समझ में? So this is very interesting hormone. कई सारे फंक्शन है। पीआरएल न सिर्फ मिल्क का प्रोडक्शन कराता है बल्कि ये जीएनआरएच को भी रेगुलेट करता है। तो मैंने यहाँ पर बहुत सारे तीन चार इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं, वो मैंने आपको समझाया। पर्टिकुलरली आपको ये पता चलना चाहिए कि what is lactational amenorrhoea, कि जब तक माँ अपने बच्चे को दूध पिलाती है तब तक उसका मेंस्ट्रुअल साइकिल क्यों नहीं चलता है, आ, उसकी ओवरी में नए।
<laughs> वीडियो बंद हो गया, कहाँ चले गए थे तुम लोग? मैं यहाँ पढ़ा रहा था, तुम सब भाग गए हैं बच्चों। <laughs> हाँ बच्चों, अब वीडियो चल गया, बीच में हैंग हो गया था, कोई बात नहीं। आप मुझे पहले बताओ कि लास्ट कहाँ था मैं, किस जगह था मैं? एमएसएच के पहले से स्टार्ट करना है सर। मैं एमएसएच मैं नहीं रुका था, मैं तो पढ़ा रहा था, तुम लोग कहीं चले गए थे। <laughs> ओके बच्चों प्लीज़ बताओ मुझे कहाँ तक पढ़ा दिया मैंने। सर आपने कमेंट्स हाइड कर दिए थे क्या? अरे बेटा मैंने कमेंट्स हाइड नहीं किए थे, मेरे कमेंट्स पर नज़र ही नहीं थी, तो मैं पढ़ा रहा था, मुझे ध्यान ही नहीं रहा, और कब कंप्यूटर हैंग हो गया। आप मुझे बताओ, जल्दी से बताओ मुझे कि मुझे कहाँ से पढ़ाना है, मैं क्या बता रहा था उस समय। पीआरएल का <laughs> पीआरएल के फंक्शन तो बहुत लंबे चौड़े बेटा, मैं पीआरएल में भी कहाँ तक पहुँचा था, ट्वेंटी फाइव ईयर वाली फीमेल पर था मैं। अगर फीमेल में सिक्स मंथ के बाद, अरे यार बहुत सारा, बहुत पहले हैंग हो गया इसका मतलब। देखो मैंने तो आपको ये मेलेनोसाइट स्टिमुलेटिंग हार्मोन भी पढ़ा दिया इतनी देर में, मुझे तो पता ही नहीं था। चलो वापस ऊपर आते हैं, और क्या बता रहा था मैं। अच्छा ये बताओ मेरे को, मेरी बात सुनो, एक बात बताओ मुझे आप तो, क्या मैंने आपको ये पढ़ाया hyper secretion of PRL in females may result in amenorrhoea, absence of menstruation and galactorrhoea, inappropriate lactation, ये वाली लाइन पढ़ाई थी क्या? जल्दी से बताओ, ये लाइन पढ़ा दी थी क्या मैंने? Please let me know. Tenderness भी पढ़ा दिया था मैंने, ठीक है, ब्रेस्ट में टेंडरनेस वाला पार्ट भी पढ़ा दिया, ये वाली लाइन भी मैंने, तो ठीक है बेटा, इसका मतलब हमारे पास पीआरएल के सारे फंक्शंस मैंने आपको समझा दिए थे। Okay, I explained everything regarding PRL. ये अगर हमने लास्ट वाली लाइन पढ़ ली है, इनअप्रोप्रिएट लैक्टेशन। आगे बढ़ते हैं बच्चों हम, नहीं वापस हैंग नहीं हुआ है, पीआरएल ऑलमोस्ट हो गया था, हाँ ठीक है।
ये लास्ट वाली बात यही बता रहा था मैं आपको, वो जो 25 इयर्स वाली फीमेल की बात मैं बता रहा था कि अनमेरिड फीमेल है, प्रेगनेंसी नहीं हुई है, कभी भी किसी तरह की कोई प्रॉब्लम नहीं हुई है उसको, ओके, उसने सेक्सुअल इंटरकोर्स भी नहीं हुआ है, कुछ भी नहीं हुआ है, लेकिन उसकी पिट्यूटरी में ट्यूमर हो गया मान लो, और पिट्यूटरी में ट्यूमर की वजह से अब दो चीज़ें हो जाएगी, एक तो उसका पीआरएल लेवल बढ़ जाएगा बेटा, और पीआरएल लेवल बढ़ेगा तो हम जानते हैं कि जो पीआरएल हार्मोन है हमारा वो यहाँ पर आपके जीएनआरएच का प्रोडक्शन नहीं कराएगा। नहीं बेटा मेरा नेटवर्क सही है, ठीक है, I think excellent connection बता रहा है, अभी सब सही चल रहा है। हाँ तो फिर से बता रहा हूँ, उस फीमेल में अगर ट्यूमर हो गया और प्रोलैक्टिन का लेवल बढ़ेगा तो दो चीज़ें हो जाएगी। पीआरएल की वजह से जीएनआरएच नहीं बनेगा तो उसको उसका मेंस्ट्रुअल साइकिल बंद हो जाएगा, तो एक कंडीशन हमारी क्या डेवलप हो जाएगी, एमेनोरिया डेवलप हो जाएगा उसको, और दूसरा एब्सेंस ऑफ मेंस्ट्रुएशन हो जाएगा, और दूसरा उसको गैलेक्टोरिया हो जाएगा, क्योंकि उसका पीआरएल लेवल हाई है ना बेटा, तो पीआरएल लेवल भले उसके बच्चे नहीं है, बच्चे दूध नहीं पी रहे, लेकिन ट्यूमर के कारण उसके पीआरएल का लेवल हाई है तो उसके ब्रेस्ट के अंदर मिल्क का प्रोडक्शन शुरू हो जाएगा। तो फिर अभी एबनॉर्मल मिल्क का प्रोडक्शन हुआ, तो एबनॉर्मल मिल्क के प्रोडक्शन के लिए हमारे पास ये टर्म है यहाँ पर गैलेक्टोरिया, इनअप्रोप्रिएट लैक्टेशन हो जाएगा उसको, ठीक है। चलिए मेरे ख्याल से आज इतना ही करते हैं हम, अब ये एमएसएच वाला पार्ट है, इसको हम कल करेंगे, फाइन। अब एमएसएच वाला पार्ट कल करेंगे हम। सेक्सुअल इंटरकोर्स से भी प्रोलैक्टिन पर इफेक्ट होगा? नहीं होगा बेटा। Will lactational amenorrhea be present even if the mother does not need her baby for the six month period? Need, मैं समझ में नहीं आया यश, तेरा क्वेश्चन समझ में नहीं आया। आ, वैसे मैं जो समझ रहा हूँ उसका मतलब ये हो कि अगर माँ अपने बच्चे को दूध नहीं पिला रही है तो क्या लैक्टेशनल एमेनोरिया होगा? तो फिर वो छः महीने तक नहीं होगा बेटा, फिर लैक्टेशनल एमेनोरिया जो होगा वो जल्दी खत्म हो जाएगा। पीसीओडी जो होता है, पॉलीसिस्टिक ओवेरियन डिजीज जो है बेटा, इसका कोई फिक्स रीजन नहीं है, कई कारणों से हो सकता है ये। ब्रेस्ट की साइज को कौन मेंटेन करेगा? ब्रेस्ट की साइज को मेंटेन करने के लिए एस्ट्रोजन हार्मोन होता है बेटा। पीआरएल का हाई लेवल अगर बहुत टाइम तक रहेगा तो फीमेल में इनफर्टिलिटी आ सकती है क्या? साजिद मोहम्मद शाबाश, वेरी गुड बेटा, बहुत अच्छा क्वेश्चन है तेरा, और आंसर जो तूने दिया है वो भी सही है। पीआरएल का अगर हाई लेवल रहेगा ना लंबे समय तक तो फिर फीमेल के अंदर स्टेरिलिटी आ सकती है, बिल्कुल पॉसिबल है ये।
डोपामाइन का लेवल डिक्रीज क्यों होता है? मेंस्ट्रुअल साइकिल के बेटा नॉर्मल जो है प्रोसेस है। चलो अब हम खत्म करते हैं इसको, बफरिंग हो रही है बेटा, मुझे भी कुछ ऐसा ही लग रहा है थोड़ा सा, तो let's finish it. Thank you very much, आज के लिए इतना ही। अब बाकी के जो हार्मोन्स है वो हम कल डिस्कस करेंगे। गुड नाइट बेटा। उर्वशी श्रीमाली ने पूछा है कि सर अगर रेयर चांस में छः महीने से पहले मेंस्ट्रुअल साइकिल स्टार्ट हो जाए तो क्या होगा? बिल्कुल उर्वशी, तेरा भी क्वेश्चन बहुत अच्छा है, शाबाश, वेरी गुड। और ऐसा होता भी है नॉर्मली, कई बार ऐसा हो जाता है, हम मैक्सिमम छः महीने तक मान के चलते हैं, लेकिन कुछ महिलाएं ऐसी होती है उनमें छः महीने से पहले ही जो है पीआरएल का लेवल कम हो जाएगा, मेंस्ट्रुअल साइकिल स्टार्ट हो सकता है और दूसरा बच्चा भी जो है वो फिर से प्रेग्नेंट भी हो सकती है within six months, it is possible. Normally छः महीने तक प्रेग्नेंट नहीं होती, लेकिन कुछ महिलाएं it is possible. तो मैंने आपको पहले ही तो बोला, ये बात मैंने आपको समझाई भी थी कि ये नेचुरल मेथड है, लैक्टेशनल एमेनोरिया जो है it is a natural method of contraception, लेकिन फेलियर चांसेस भी हाई है। फेलियर चांसेस हाई का।